हेलो डियर स्टूडेंट्स, ये Class 5th का इंग्लिश है। The cats paradise हम पढ़ रहे थे लेसन 7। ये हमने यहाँ तक पढ़ा था, यहाँ तक हमने ये पढ़ा था, तो इससे आगे हम पढ़ेंगे आज। तो they left the rooftop to roam dark alleyways. अब ये जो कैट्स थे उन्होंने क्या किया, वो छत को छोड़कर अंधेरे पटरियों पर घूमने चले गए। Night dragged on for too slowly for Louis. अब जो रात थी वो लुइस के लिए बहुत आहिस्ता आहिस्ता आ रही थी। The evening mist made him shiver. और जब शाम की मिस्ट आ गई, जब फॉग आ गया शाम का, तो इससे उससे वो थरथराने लगा। As rain began falling and the brisk winds blew, Louis began to think how dreary the world outside was after all. तो जो ही बारिश शुरू हुई, as rain began falling, जो ही बारिश शुरू हो गई, and the brisk winds blew, और तेज और ताकतवर हवाएं चलने लगी, Louis began to think how dreary the world outside was after all. Louis सोचने लगा कि बाहर की दुनिया कितनी उदास होती है। There was no sun, तो वहां कोई सूरज नहीं था। No warm roofs, और गर्म छतें भी नहीं थी। No playing and prancing, और वो जो उछल कूद कर रहे थे और खेल रहे थे तो ऐसा भी नहीं था। His paws slipped on the cobblestone streets, तो उसके जो पंजे थे वो एक कॉबलस्टोन यानी एक गोल पत्थर पर फिसल गए, सड़क के एक कॉबलस्टोन पर फिसल गए। And he began to dream of Sherry's house, और अब वो, अब वो शेरी के घर के मुतल्लिक सोचने लगा। एंड नाइस पिलोज, और वो सोचने लगा कि उसके घर में, अम, बड़े उम्दा किस्म के पिलोज थे, बड़े उम्दा किस्म के सरहाने थे। तो इसमें से हम, इस पैराग्राफ में से हम कुछ वर्ड्स देखेंगे जो थोड़े डिफिकल्ट हों, जिनका, जिनके मानी समझाने ज़रूरी हैं। तो एक है रूफ टॉप। रूफ टॉप का मतलब होता है छत, किसी मकान या बिल्डिंग का छत। नेक्स्ट is dark. डार्क का मतलब होता है अंधेरा। एलिवेज, एलिवेज का मतलब होता है पटरियां। और फिर है ड्रैग, और ड्रैग, ड्रैग मीन्स खींचना। स्लोली आपको पता है आहिस्ता। इसके बाद है ब्रिस्क। ब्रिस्क का मतलब होता है तेज, ताकतवर। हाँ, एंड ड्रैरी का मतलब होता है उदास। देन प्रेंसिंग, प्रेंसिंग का मतलब होता है उछल कूद करना। पाज होते पंजे, और कॉबलस्टोन का मतलब होता है जो गोल पत्थर होते हैं उसको हम कॉबलस्टोन कहते हैं। तो यहाँ तक हमने ये पैराग्राफ ने पढ़ा। नेक्स्ट वीडियो में हम इसे आगे पढ़ेंगे। Thank you.